Hello everyone, Jaspreet this side, welcome back to my channel more than Tadka with Jazzy. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही यम्मी सी रेसिपी। तो आज हम बनाने वाले हैं विंटर स्पेशल bathue ki puri और साथ में बथुए का रायता। ये एक बहुत ही अमेजिंग कॉम्बिनेशन है। वैसे तो बथुए का रायता बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल होता है, आप पुलाव के साथ, पराठों के साथ, किसी भी चीज़ के साथ इसको यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं। बट bathue ki puri के साथ ना बथुए का रायता, ये एक किलर कॉम्बिनेशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेसिपी को। तो हमने यहाँ पर ले लिया है बथुआ, जिसको हमने अच्छे से साफ़ करके वॉश कर लिया है। और वॉश करने के बाद अब हम इसको करेंगे बॉयल, जिसके लिए हमने यहाँ पर लिया है एक भगोना। भगोने में हमने ले लिया है पानी। तो पानी को हमें बॉयल करना है। बॉयल तो नहीं, मतलब सिमर कंसिस्टेंसी में हमें इसे लेकर आना है। तो चलिए हमने इसको रख दिया है गैस पर इसको बॉयल होने के लिए। और जैसे ही पानी हमारा सिमर होने लगेगा हम इसमें बथुआ ऐड कर देंगे। तो देखिए पानी में अच्छे से बुलबुले आने लग पड़े हैं, पानी हमारा अच्छा सा तेज़ गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें जो हमने बथुआ साफ़ करके रखा था उसको हम यहाँ पर डाल देंगे और इसको हम एक बॉयल लेके आएंगे, जिससे कि बथुआ जो है वो सॉफ्ट हो जाए। तो हम बथुए में ज़्यादा देर तक इसको नहीं पकाना है, बस एक बॉयल इनफ होता है पत्तों को सॉफ्ट करने के लिए। वैसे भी छोटे-छोटे पत्ते होते हैं इसके। तो बथुए के ना बहुत ही अमेजिंग बेनिफिट्स होते हैं। बथुआ एक बहुत ही अच्छा सा एंटीऑक्सीडेंट है, बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, डायबिटीज़ वालों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें कैल्शियम और आयरन भरपूर मात्रा में होता है। तो आप इसको अपनी रोज़ की डेली रूटीन लाइफ में ज़रूर शामिल करें, किसी ना किसी रूप में बथुआ ज़रूर खाएँ, ये बहुत ही हेल्दी होता है। तो चलिए देखिए बथुए में हमारे जो है बॉयल आ चुका है अच्छे से। हम गैस को करेंगे अब बंद। तो हम इसे कर लेंगे स्ट्रेन, इसका जो पानी है उसको हम फेंक देंगे और जो बथुआ है उसको हम रूम टेम्परेचर पे आने तक ठंडा करेंगे और उसके बाद इसको पीस कर इसकी एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो चलिए देखिए करते हैं हम आगे का प्रोसेस। और इसके लिए हमने ली है यहाँ तीन कप दही, घर की जमी हुई दही है बिल्कुल ताज़ी। तो इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे, बिल्कुल रायते वाली कंसिस्टेंसी, जैसे कि इसमें एक भी दही के टुकड़े ना रहें, बिल्कुल अच्छे से ये फिट जाए। तो चलिए देखिए हमने दही को एक साथ कर लिया है और अब हम यहाँ पर डालेंगे जो हमने बथुआ पीस के रखा था, ये पेस्ट बना के, ये देखिए इसको हम यहाँ पर इसमें मिक्स कर देंगे और इसको हम अच्छे से दही के साथ मिक्स कर लेंगे इसी विस्कर की हेल्प से। आप किसी स्पून की हेल्प से भी इसको कर सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो देखिए कितना अच्छा सा कलर आ रहा है ना इसका। ये बहुत ही बेहतरीन बनता है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी होता है। तो चलिए फटाफट हमने इसको कर लिया है अच्छे से मिक्स और अब बारी है इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करने की।
तो चलिए देख लेते हैं अब हमें इसमें कौन कौन से स्पाइसेस ऐड करने हैं। तो ये स्पाइस मसाला जो है ना, आप इसको बना के एक एक डब्बी में रख भी सकते हैं अच्छे से। ये अच्छे से बना रहता है और आप इमीडिएटली भी इसको डाल सकते हैं और बना कर भी रख सकते हैं। जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है नमक, काला नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा आधा चम्मच अमचूर का पाउडर, जिससे कि इसमें हल्का सा खट्टापन आ जाए। तो इन सभी मसालों को हमने यहाँ पर डाल दिया है और इसको हम अच्छे से रायते में मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारे सारे मसाले रायते में अच्छे से मिक्स हो गए हैं और हमारा रायता जो है वो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। देखिए ये बिल्कुल गाढ़ा रायता है। अगर आप पतला करना चाहें थोड़ा पतला कर सकते हैं, बट ये रायता थोड़ा गाढ़ा ही अच्छा लगता है। तो चलिए अब बारी है इस रायते को एक ट्विस्ट देने की, यानी कि इसमें लगाएंगे हम छोटा सा बट बहुत ही मज़ेदार सा तड़का। तो तड़का लगाने के लिए हमने गैस पर रख दिया है एक तड़का पैन और उसमें हमने डाल दिया है दो टेबल स्पून ऑयल। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे पिंच ऑफ हींग। इसके साथ ही साथ एक चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे मस्टर्ड सीड्स। ये मस्टर्ड सीड्स हैं, राई नहीं है, बारीक वाले मस्टर्ड्स हैं, ब्लैक वाली। तो ये डालना है यहाँ पर। और जब हमारी ये जो मस्टर्ड है वो अच्छे से चटकने लग जाएगी तो हम यहाँ पर डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। तो मैंने यहाँ पर लिया है आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरे को भी हम अच्छे से चटक जाने देंगे और जैसे ही हमारा जीरा भी अच्छे से चटक जाएगा, आप देखिए बहुत अच्छे से हमारे मसाले चटक रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर डाली है एक खड़ी लाल मिर्च, जिसको मैंने दो टुकड़ों में तोड़ दिया था। इसके साथ ही साथ मैंने यहाँ पर तीन हरी मिर्च, जिनको मैंने बारीक चॉप कर लिया था, वो भी यहाँ पर डाल दी है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अगर तीखा कम पसंद करते हैं तो आप ये हरी मिर्च अवॉइड कर सकते हैं, बट ये तड़के में बहुत ही अच्छी लगती है। तो कोशिश करें कि इसको स्किप ना करें। इसके साथ ही साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे एक टेबल स्पून कटा हुआ बारीक हरा धनिया और इस धनिया को भी हम अच्छे से ऑयल में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमारा तड़का जो था वो बहुत ही बढ़िया से बन के तैयार हो गया है। आपको दिख रहा होगा कितना ये चटपटा सा लग रहा है। और बस अब फटाफट से ये तड़का सारा जाएगा हमारे बथुए के रायते में। तो देखिए हमारा जो बथुए का रायता था वो बनकर बिल्कुल तैयार है, अमेजिंग लग रहा है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो देखिए लग रहा है ना एकदम मज़े का रायता। तो आप इसको किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं, बिरयानी के साथ, पुलाव के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ। मैं तो यहाँ पर एक किलर कॉम्बिनेशन के साथ बना रही हूँ bathu ki puri और बथुए का रायता। तो चलिए सारे तड़के को फटाफट से पूरे रायते में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए ये बहुत ही बढ़िया से बन गया है और बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है, बहुत ही यम्मी होता है खाने में। तो चलिए रायता तो हमारा बिल्कुल तैयार है और अब बनाते हैं बथुए की पूड़ियाँ। तो चलिए एक बार फिर से हम आ गए हैं बथुए पर। मैंने यहाँ पर आधा किलो बथुआ लिया था, जिसको वॉश करके साफ़ करके मैंने इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया था। आधे का हमने बना लिया है रायता और आधे को हम दो हरी मिर्चों के साथ पीस लेंगे, यानी इसको भी हमें ग्राइंड करके प्यूरी बनानी है बट कच्चे बथुए की। तो देखिए हमने इसको मिर्चों के साथ पीस लिया है और इसके साथ ही साथ अब हमने ले लिया है यहाँ पर चार कप आटा। ये गेहूँ का आटा है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, जिससे कि bathue ki puri में जो है बहुत अच्छा सा टेस्ट आए। इसके साथ ही साथ मैंने यहाँ पर ली है एक टीस्पून अजवाइन, जिसको मैंने अपने हाथों से थोड़ा सा रगड़ कर कि इसके जो फ्लेवर्स हैं वो बहुत अच्छे से एनहेंस हो जाएँ, उसको भी मैंने आटे में डाल दिया है। इसके साथ ही साथ मैं यहाँ पर लूँगी आधा छोटा चम्मच जीरा। तो जीरे को भी हम अपने हाथों से ऐसे ही रब करके अच्छे से इस आटे में मिक्स करेंगे। और अब हमें यहाँ पर मिक्स करना है दो टेबलस्पून ऑयल, जिससे कि जो हमारी पूरियाँ हैं वो बहुत ही नरम और बहुत ही मुलायम बनेंगी। और अब मैंने इसमें ऑयल भी डाल दिया है और अब इन सभी चीज़ों को हमें आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। ध्यान रखें ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है जिससे कि जो हमारा ऑयल है वो अच्छे से पूरे आटे में मिक्स हो जाए। तो हम अपने हाथों से इसे अच्छे से पूरे आटे में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हमें बथुए की जो प्यूरी बनाई है उससे हमें इस आटे को गूंदना है उस प्यूरी के साथ। तो बस हम फटाफट से इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। इसे गूंदते टाइम आपको थोड़े बहुत पानी की ज़रूरत पड़ सकती है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें थोड़ा बहुत पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस हम फटाफट से इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट सा बट थोड़ा टाइट डो यानी पूड़ी की तरह का डो हम तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा पूड़ी का आटा बहुत अच्छे से रेडी हो गया है। तो अब हम इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे, जिससे कि आटा और भी सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए जब तक आटा रेस्ट कर रहा है, हमने यहाँ पर ले ली है एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे ऑयल, जो कि हमें पूड़ियाँ तलनी है जिसमें। चलिए फटाफट से ऑयल डाल देते हैं और ऑयल को हम गर्म होने के लिए रख देंगे। तो जब तक हमारा ऑयल गर्म होता है, इधर हमारा आटा भी सॉफ्ट हो चुका है। तो चलिए हम जब तक ऑयल गर्म होता है तब तक हम थोड़ी पूड़ियाँ बेल लेते हैं। तो हमें आटे की छोटी छोटी लोई बनानी है, जैसे कि हम पूड़ी के लिए बनाते हैं, उसी तरह से हमें इस आटे की भी लोई बना लेनी है। तो चलिए अब फटाफट से हम इसे पूड़ी की शेप में बेल लेंगे। तो ऑयल भी हमारा अच्छे से गर्म होने को आ रहा है, हम जल्दी जल्दी इसको बेल लेंगे। तो हमने फटाफट से इसकी कुछ पूड़ियाँ तैयार कर ली हैं और अब बारी है इनको फ्राई करने के लिए। तो चलिए देखिए हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो हम फटाफट से इसे फ्राई कर लेते हैं। पूड़ी को ना ऑयल में डालते ही थोड़ा सा प्रेस करना बहुत ज़रूरी होता है। जब आप इसको नीचे की तरफ प्रेस करते हैं ना, तो उससे कि ये पूड़ी हमारी बहुत ही अच्छी फूलती है। bathue ki puri में ना अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि ये सॉफ्ट नहीं बनती या फूलती नहीं है, बट आज मैं आपको दिखाऊंगी कि bathue ki puri कितनी ईजिली फूलती है। जब इसका डो अच्छे से बना होगा ना, तो ये बहुत ही आसानी से फूलेगी। और जब आप इसको थोड़ा सा ऑयल में डालते ही नीचे की तरफ दबाएंगे तो वो ऑटोमेटिक अच्छे से फूल जाएगी। ये कोई भी पूड़ी हो, प्लेन आटे की हो, किसी भी तरीके की पूड़ी हो, ये एक ट्रिक है कि जब आप इसको हल्का सा नीचे की तरफ ऑयल में प्रेस करेंगे तो ये बहुत अच्छे से फूलती है। तो देखिए हमारी गर्मा गर्म फूली हुई bathue ki puri बिल्कुल तैयार है। इसी तरह से हम बाकी पूड़ियाँ भी तल लेंगे। तो देखिए तैयार है हमारी नरम मुलायम बिल्कुल फूली फूली सी बट बहुत ही क्रिस्पी bathue ki puri. तो इसको हम फटाफट से सर्व कर लेते हैं गर्मा गर्म बथुए के रायते के साथ। तो हमने यहाँ पर चटनी, बथुए का रायता और साथ में मिक्स अचार, जिसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, अभी रिसेंटली में मैंने अपलोड की है।
जो सर्दियों में जो मिक्स अचार होता है ना, ये गाजर, मिर्च, गोभी, शलगम वगैरह का, बहुत ही चटपटा और बहुत ही अच्छा लगता है इसके साथ खाने में। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है और मैं इसकी लिंक आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाके इसको चेक कर सकते हैं। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें जिससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। मैं आपकी दोस्त जैज़ी एक बार फिर से लेकर आऊँगी आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सी रेसिपी। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.